वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की प्रते असी विचार करांगे इस वीडियो चे जेड़े सब इंस्पेक्टर सुर्जीत सिंग जिसने अज बे महौल वेचे जेड़ी पिछले द्हाक्यां वेचे सिक पंथ दा कतले आम होया पंथ होते एक गिनी में थी साजिश अदी हिन पंथ दी नौजमानी नुकातम की ता गया चूटे पर समकाबलें चा ओदे बारे जेड़ा सुर्जीत सिंग ने साच सारे दुनिया मोरे लेके आंदा मीडिया ले तुरू असी इस जो शाक्स है ते ज देड़ी जेस तरह नाय सारा कुछ होया है ओदे बारे विचार करांगे साज संगत सब तो पहला सानु इगलत सपष्ट है कि पांथ तो खतम करन दी हदतों भी बद एना हिंदू आतवादी फिर का प्रस्त इंसानियत दुश्मन जो की असल आतवादी ने उस खिते दे उना ने कोशिश किती है ते ए जो आया होया बार सच है ए उस कोशिश दा एक बहुत छोटा जिया जीनदा जागदा सबूत है जो साड़े सामने ले आया गया है पर विचार करन दी एक गल है कि ए हिंदू आतवादी फिर का प्रस्त पहर्त माता दी नजैज उलादा जिन द खून ही अतवादी फिर का प्रस्त दी दिनाल चल दा है कि आज जो एस साच नो साड़े मुरे लेके होना चाओ देने संगत नो सारी लोकानो जागरत करना चाओ देने कि इस दे मगर कोई होर चाल है साच संगत सानो समझन दी लोड है असी कई जगा देख्या कि साड़े कई गुमरा कीते हुए जाँ पाड़े दे जिड़े सोकोर्ड सिख पंथ दे आगो बने फिर देने वो हमेशा ही ऐसे जिल्ले भी कोई बंबन बाद कोई गिनी में थी साज़े अनुसार कोई अपना मुद्दा लेके होन देने उन्हों केस तरा उन्हों बंदर दी तरा टप अस इश्जिन नू ते वस इश्जिन हाई जैक करनं दी कोशिश करते हैं उस ते जिमें की तुसी जान दाःयों अपने छूटियां चेयरिटियां लोकां तो पैसे घठी करने अपनियां संस्तावा बनावनीयां ते अपनी एक चूट पकांड दी दुकान च लाके सच नू समझना पाएगा एजो इदा सुरजीत सिंग दा बार आना एक कोई इना आतवादी दा मन नी बदल गया कि यह सच दी रात चलना चूंदेने एक लंकित खून एक गंदी सोच हमेशा ही हमेशा सिर्फ गंदगी आतवाद ते फिर कपरस्ती नो जनम देवेगी यह ओ देश है जिस ते हरेक 15-18 मिनिट बाद बलात कार हुंदा है ते ओ थे चंडे चूल देने की पारत इना दा इंडिया शाइनिंग ते ओ किना के इंडिया शाइनिंग है ओ ते 15 मिनिट बाद पाता है लाग जन्दा है जन्या वीडियो दी लेंथ होनी है एदी लेंथ दे दुरान इना अतवाद दी फिर का परस्त लोका दे तेना दे देश ते सासंगत जो देश विच कम हुंदेने ओ उस देश दी विचारता रा उस देश दे कल्चर ते ओ दी सोच दा परतीक हुंदेने जिमे की ए बलात कार जो उस खिते विच हो रहे ने असी देख्या पंजाब विच भी ए हिंदू अतवादी के में मंदरा विच हिंदू ओरतां दा बलात कार कार देने ते अपने आपनों हिंदू तरम दे राखे दास देने ते इस आनू समझना पाएगा कि एना दा एक गंदा देश ओदे पार कंदी लोडा है चनक्यस स्पाष्ट करदा है कि जंग दो तरह के दी जंदी एक लुक मिन जंग है एक समझने हो के लढ़न डरी जंग है और्यादा भारिया दोश्मन दाकतवर है ता दोश्मन जागरत है ता दोश्मन दा दिना लड़न दा ते फेर चुप चुपी कि दोश्मन डर गया, बुगला गया, उसने अपनी जो असलियतों नाता तोड लिया, सुपने दी दुनिया भीच रहें लापया, फिर जो भी तुसी होते जुलम करना है, जो भी होते हमला करना है, सरे आम सामने आके करो, सान विचारन दी लोड़ है, साधे बलगलाय होई पाड 83 सिख नोजवना दा कातल ए इंसान, 83 एक नहीं जेक कातल कीता होवे, पर 83 परवारा नूँ खतम करना ला ए इंसान, ते केस तरह इनू मीडिये विच हीरो बनाया जा रहे है, साच नू दबाया जा रहे है, एजडे बामनवादी मीडिया, पीटी सी, गंदा बादल खूंद एक गंदा आंश, उदे बिच्चो कीता है, सच दी उमीड आएगी, आजडे बामनवादी चैनल ने जित्थे साडियां लागे बामनियां सारा देन हिंदू आतवाद दा पाशन देन दियांने, कि मैं ऐस देश नो उड़ा देना है, पाकस्तान दे टुकडे कर देने, उन उपर मोट कर रहें, अई इस MRI पस्ट आए, लोग सच दे हक विचे नहीं, ए एउ चानक यहनीती दा खिसा है, उट आडे, हुण, उट अठे समने, आडे आडे जोका मचें करेंडेने देखिए कुछ लोग काने विचार वो पैसे कठे कर रहे ने चूठियां चैरिटियां बना के जी आ कर देना लीगल सिस्टम में रिफॉर्म कर देना उनना ते केस चला रहे ने पटिशन तरज कर रहे ने मैं बेंती करा संकता दे चर्णविच पटिशन इना गंग के हिंदू औरता दा मंदरा विच बलातकार कर देने जो की सामने आ चुका है साधे सामने इना दे आतवादी जिनने भी आरेसेस दे लीडर ने दुकी ते की पंजाब विच एदर उदर ये ता नू सच दा आदा ना की ये ता नू इनसाफ दा लोड़ गे विचार करन दी लोड़ है ए फिरका प्रस्त लोग उस चनक्या नीती दा शरयामे इस्तिमाल कर रहे ने ए पंथ दे पंथ नू एक के समनू हारया समझ देने सानू पंथ नू जागरत करन दी लोड़ है ए गंदे सोच कदी भी आपनी गंदी विचारता रहा चड नहीं सकते है ए हुनो वही प्रस्त चनक्याल गलव है कि जे था नू लगद यह ता ड़ा दे दोश्मान टागिया घर गया थे फिर जो भी करना वाराया समनो आके करो विचार करन दी लोड़ है सानू अपने विचार पंथ नू जागरत हो lineshon । लड़ाए ता दी कूतू जा सकती है जे नू आपनी पुलिटिकल पोस्ट देन दी त्यारी हो रही है, एक गल्सपस्ट हो गई है, जेतु ही किमें उस खित्ते दे अंदर लीडर बनना है, जेतु उसी बामनी हो, बड़ा सारा साड़ा लालाओ, मत्य दे टिका लालाओ, दो चार ट्रेना विच भंब राख दाओ, एक दो बस एक पुलिटिकल पोस्ट मिल जाएगी, सानु विचार करन दी लोड है, एक ऐसा गंदा सिस्टम है, जिस दे मोरे, साड़े लोग हले वी, ऐसे सिस्टम दे मोरे इनसाफ मंग रहे हैंने, सानु इना तो इनसाफ मंग दी लोड नहीं, पंथ, सिर्फ ते सिर्फ सानु पंथ ते जगीन रखना चाहिए, पंथ एक सच दा परतीक है, सिर्फ एक को एक सच दी होंदा परतीक है, पंथ सानु पंथ नो जागरत करन दी लोड है, पंथ जो है, ओ इनसाफ लेना जान दे, सानु पंथ नो जागरत करन दी लोड है, सानु पंथ नो सच ना जोडन दी लोड ह आज पंथ विच सिर्फ ते सिर्फ इना दे चूट दे परचार ने पंथ नो एक किसम ना एक तोखे विच एक सूपने विच रख्या गया है सानो पंथ नो जुगा के असलियत दा सामना करौन दी लोड है ते एह जियां चालना तो एह हिंदु अत्वाद दी चाल है इस बंदे ने 83 सिखांदा कतल कीता है कोई पंथ ते इनसान ने पंथ ते कोई एहसान नहीं कीता कि असी इस नो एक हीरो दी तरह परमोट करिये जिमे की समय आउन ते बकरे नो चटका दिता जान दा है जिमे समय आउन ते जेड़ी गांद दो दना दवे उन्हों चटका दिता जान दा है कि उस दे मास दी वर्तो हो सके लोग का दे पोजन दे ले उसी तरह इहो जहे जानवर नो क्योंकि उन्हादी जिंदगी ते सारी एक गुलाम दी तरह उस गंदगी दी पूजा करन नो ते उन्हादी काम करन नो उना दे चम्चे बनके पंथना गदारियां करनो लगी अज इना जही बक्रियां दी इस दुनिया ते कोई लोड नहीं जह पंथ सुर्जीत होवे जह पंथ विचारवान होवे पंथनों खोद पता है कि इना दा की हशर होना चाहिए दा ए फिरो नहीं नहीं इही मैं बेंती करूंगा वाद तो वाद असी साचना जुड़िये जिनन चेकर सी साचना नहीं जुड़दे असी बामन वाद तो उपर नहीं उट सकते वाहिगरुजी का खाल साब वाहिगरुजी की बात